Jammu शहर के पार्क्स में अब लगने जाएंगी सोलर लाइट्स। इससे एक तो बिजली की बचत होगी। बचत इस तरह से होगी कि कई बार पार्क में सैर करने गए होते हैं, इवनिंग वॉक के लिए गए होते हैं, नाइट वॉक के लिए गए होते हैं, तो लाइट बंद हो जाती है, तो जो पार्क्स में लाइट होती हैं वो भी बंद हो जाती हैं। लेकिन अब Jammu के Jammu शहर में पार्क्स में सोलर लाइट्स लगाई जाएंगी। इसके पहले फेज़ में शहर के 75 पार्क्स में सोलर लाइट्स जो हैं वो लगाई जाएंगी। उसके बाद जितने जितने फंड्स आएंगे और जितनी जितनी ज़रूरत होगी उसके हिसाब से सोलर लाइट की जो फैसिलिटी है वो दी जाएगी। फ़िलहाल Jammu Jammu शहर में हर एक वार्ड के एक एक पार्क में पाँच पाँच सोलर लाइट्स लगाई दी जाएंगी। इसके लिए अलग अलग कंपनीज़ को टेंडर दे दिए गए हैं। फरवरी के महीने में टेंडर खुलने के साथ कंपनियों को ठेका दे दे दिया जाएगा इसके लिए। इससे एक तो पार्क की न्यू लुक बनेगी, न्यू लुक आएगी। न्यू लुक इस तरह से कि Jammu स्मार्ट सिटी बन रही है तो अब स्मार्ट सिटी में स्मार्ट पार्क्स भी होने चाहिए। Jammu कश्मीर के हाउसिंग कॉलोनी और फ्लोरिकल्चर के डिपार्टमेंट के करीब 450 पार्क हैं, लेकिन अभी इस योजना के तहत सिर्फ 75 सभी पार्क्स को नहीं लिया जा रहा है, लेकिन पहले फेज़ में 75 पार्क्स को लिया जा रहा है। इसके लिए 1.40 करोड़ रुपए की जो राशि है वो दे दी गई है। इससे एक तो सोलर एनर्जी डिवाइसेस हैं जो उसका भी यूज़ होगा, उनकी भी ख़रीदारी होगी। हालांकि नगर निगम में अभी लाइट की जो कीमत है वो तीस हज़ार, एक लाइट की कीमत तीस हज़ार के आसपास लेके चल रहा है, क्योंकि अ, क्योंकि अभी तक तो कोई कंपनी डिसाइड नहीं हुई है। लेकिन जब कंपनी सामने आ जाएगी उसके बाद जो कम से कम प्राइस होगा, प्राइस मिलने के बाद फैसला लिया जाएगा कि ये जो लाइट है उसकी कीमत कितनी है। 19 जनवरी तक इसकी निविदाएं आ जाएंगी। उसके बाद जो कंपनी सबसे कम बोली लगाएगी इस टेंडर को लेके, उसको ये जो ठेका है वो दे दिया जाएगा। इससे अब Jammu शहर में अंधेरा नहीं होगा और बिजली की भी बचत होगी। इससे अंधेरा कैसे नहीं होगा, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि काफ़ी सारे पार्क्स हैं Jammu में, लेकिन वहाँ पे जो लाइट की फैसिलिटी है वो प्रॉपर नहीं है। लोग इवनिंग वॉक में गए होते हैं, नाइट वॉक में गए होते हैं, वॉक कर रहे होते हैं, लाइट जाती है तो स्ट्रीट लाइट्स हैं जो वहाँ की वो भी बंद हो जाती हैं। लेकिन अब सोलर लाइट लगने के बाद वहाँ पे जो लाइट है वो बंद नहीं होगी और इससे बिजली की भी बचत होगी।